सुन्दर्बन जंगल में सब ठीक ठाक चल रहा था जंगल का राजा चील अपने जंगल की सारी जिम्यदारिया अच्छे से निभा रहा था जंगल का राजा एक चील होने की वजह से बाकी सारे पंची सुरक्षित मैसुस करते थे राजा को एक बेटी थी जिसका नाम स्वीटी था वो बहुत घमंडी और नक्चडी थी उसे राजा की बेटी होने का बहुत घमंड था राजा को कोई और संतान नहीं थी, जिस पर वो अपने जंगल का सारा भार सोब सकता था अजी क्या हुआ, आप किस बारे में सोच रहे हो, आप बहुत ही चिंतित लग रहे हो अरे कुछ नहीं भागवान, मैं बस यही सोच रहा था, कि अब मेरी उमर हो गई है और जब मैं इस दुनिया से चला जाओंगा, तब मेरे जाने के बाद, मेरे पीछे मेरे जंगल का क्या होगा अजी, आप ऐसी अनाप्शनब बाते मत करो, हम दोनों को अभी बहुत सालों तक जीना है और रहे बाद जंगल को संभाल लेकी, तो हमारी पेटी स्वीटी है न, मुझे संभालेगी हमारे जंगल को मुझे तो नहीं लगता, स्वीटी जंगल को संभाल पाएगी, क्योंकि वो बहुत लाड़ प्यार में बड़ी हुई है हमने उसे कभी भी किसी भी चीज की कमी महसुस नहीं होने दी और तुमने तो उसे अपने सिर पर चड़ा रखा है, तुम उसे कभी भी किसी चीज के लिए ना नहीं कहती जाने दो, आप अभी से इन सब बातों की चिंता मत करो, जब का तब देखा जाएगा वो दोनों बाते कर ही रहे थे, तभी वहाँ पर राजा की बेटी स्वीटी आ जाती है पापा, मुझे बहुत भूख लगी है, मुझे अभी के अभी खरगोश खाना है, आप कहीं से भी जाकर मेरे लिए खरगोश लाइए स्वीटी बेटा, क्या तुम हमारे जंगल के नियम भूल गई? मैंने तुम से कितनी बार कहा है हम मासाहार में सिर्फ हमारे जंगल के मरे हुए जानवर खा सकते हैं और अगर तुमें इतनी ही भूख लगी है, तो तुम किचन में जाकर कुछ शाकाहरी खाना खालो तुम ये मत भूलो के तुम जंगल के राजा की बेटी हो, जो नियम हमारे जंगल के बाकी के पंचियों पर लागू होते हैं, वो हम पर भी होते हैं अरे अरे बस करो, और कितना बोलोगे मेरे बेटी को, और उसने ऐसा क्या मांग लिया, सिर्फ एक खरगोशी तो मांगा है, आप सिपाहियों से कहकर खरगोश लेकर आने को बोल दीजिए, हमारे जंगल में तो बहुत सारे खरगोश है, उनमें से एक मर भी गया तो क्या मा या तुम्हारा दिमाग तो ठीक है न, तुम्हें तुम्हारे बेटी के जिदक के आगे कुछ भी दिखाए नहीं दे रहा? तुम्हारे इस लार प्यार की वज़ा से ये इतनी बिगड़ गई है, जंगल के सारे पंचों के साथ साथ बाकी के जानवरों की सुरक्षा भी म परगोश ना सही, मैं मेरी बेटी को किछन में जाकर मस्ट पीज़ा बना कर खिराती हूँ। उसे पीज़ा बहुत पसंद है। माया वहाँ से चली जाती है। दूसरे दिन सुभा मीनू मौसी राजाजी के पास एक शिकायत लेकर आती है। जब वो महल में आ रही थी, तब उसके पंख से महल में रखे हुई एक कीमती फूलदान गिर जाती है और तूट जाती है। तभी वहाँ पर स्वीटी आ जाती है। और तूटे हुए फूलदान को देखकर गुसे से आग बबुला हो जाती है। और मीनू मौसी को डाटने अलती से मेरा पंख इस फूलदान पर लग गया और ये गिर गया। अरे ऐसे कैसे पंख लग गया। तूम ठीक से देखकर नहीं उड़ सकती थी। क्या तुम्हारे आखों में मिटी चली गई थी। नजाने कहां कहां से आ जाते है। गरीब कही की। हाह। स्वीटी के ऐसा कहते ही मीनु मौसी को गुसा आ जाता है। अरे ओ स्वीटी की बच्ची मैं तुझसे ठीक से बात कर रही हूँ। इसका मतलब ये नहीं के तू कुछ भी बोले। मैंने कहा ना ये फूलदान मुझसे गलती से गिर गया। मैं उमर में तुझसे बड़ी हूँ। फिर भी तु मुझे गरीब बोल रही है मेरा बस चले तो मैं ऐसे दस फूलदान एक साथ एक लाइन में लाकर यहां पर रग दू। बड़ी आई मुझे बोलने वाली तू देख ले ना तुझे कभी ना कभी हम पंचियों की जरुरत जरुर पड़ेगी। आवाज सुनकर राजा औ और माया वहाँ पर आजाते हैं। अरे मिनु मौसी आप यहां कैसे और यह शोर कैसा यहां पर क्या हो रहा है। मिनु मौसी राजा जी को सारी बात बताती है। सुटी यह तुमने भग गलग किया। मिनु मौसी इस जंगल की सबसे बुजरुग चिड़िया है। और तुम इनसे बत्तमीजी से बाग कर रही हो। उन्होंने कहा ना कि उनसे गलती हो गई। फिर भी तुम उने बोल रही हो। चलो उनसे माफी मांगो। मैं माफी नहीं मांगूंगी। सुटी वहां से चली जाती है। मिनु मौसी सुटी की तरप से मैं आपसे माफी मांगता वैसे मिनुमोसी आप यहाँ पर क्यों आई थी? मैं आपके पास नागराज की शिकायत लेकर आई थी नागराज की शिकायत? अब उसने ग्या किया? राजा जी नागराज जंगल में आकर पंचियों के अंडों को खा रहा है और अगर उसे अंडे नहीं मिले तो वो सीधा पंचियों को निगल रहा है मैं उसी की शिकायत लेकर आपके पास आई थी आप चल्दी से उस नागराज का बंदोबस्त करो वरना बात हाथ से निकल जाएगी अरे बापरे यह तो बहुत बड़ी बात है आप चिंता मत करो मीनो मोसी मैं अब इखुद जाकर नागराज को इस जंगल से ख़देड कराता हूँ जो भी हमारे जंगल के नियमों को तोड़ेगा उसे इस जंगल में रहने का कोई अधिकार नहीं है शुक्रिया राजा जी अब मैं चलती हूँ मीनो मोसी के जाते ही चील राजा सिपाही लेकर नागराज को जंगल से बाहर ख़देडने के लिए निकल पड़ते हैं मीनो मोसी राजा के महल से निकल कर बाच्चित करने वाले पेड़ पर आ जाती है अरे मीनो मोसी आप कहा पर चली गई थी? मिनु मोसी सबको सारी बात बताती है ये तो बहुत गलत बात है राजा की बेटी बहुत बतमीज हो गई है अगर समय रहते राजा जी और माया चिलने उसे तमीज सिखाई होती तो आज ये नोबत नहीं आती हाँ मिनु मोसी लेकिन अच्छा हुआ आप नागराज की शिकायत लेकर गई थी आज से नागराज हमारे अंड़ों को नहीं खाएगा ना कि हम पंचियों को दूसरे दीन दो भेहर के समय जंगल के कुछ पंचियों के बच्चे महल में आकर स्वीटी के साथ चुपन चुपाई खेर रहे थे शुरुआत में तो स्वीटी सबके साथ अच्छे से खेर रही थी लेकिन जब बच्चों की चुपने की बारी आई और जब स्वीटी को सबको ढूरना था तब उसमें खेलने से मना कर दिया मुझे नहीं खेलना तुम्हारे जैसे गरीब और गंदे बच्चों के साथ चलो जाओ यहां से बच्चे अपने घर चले गए और अपने ममे पापा को ये बात बताई बेटा जग्गू अपसे तुम महल में खेलने के लिए मत जाना तुम तुम्हारे बाकी दोस्तों को भी ये बात बता दो ठीक है पापा फिर एक दिन स्वीटी अपने पापा के पास आ जाती है पापा मुझे बाहर अकेले घुमने जाना है स्वीटी बेटा तुम अभी छोटी हो चाहो तो मैं तुम्हारे साथ सिपाहियों को भेजता हूँ, तुम उनके साथ चली जाओ नहीं पापा मैंने एक बार कह दियाना नहीं, तुम्हें जाना है, तो तुम्हारे साथ सिपाही भी आएंगे, नहीं तो तुम कहीं नहीं जाओगी स्वीटी फिर से गुसा हो जाती है और वहां से अपने रूम में चली जाती है सिपाहियों स्वीटी पर नजर रखो कहीं वो हम से चुप कर अकेली ना चली जाए स्वीटी के कमरे के बाहर दो सिपाही और कमरे के अंदर सिपाईयों की बीविया स्वीटी पर नज़र रखने के लिए आ जाते हैं अब क्या मुझे नज़र केद में रखोगे कम से कम मेरे रूम में तुम आओ, अब चली जाओ यहां से मुझे अकेला छोड़ दो सिपाही ये बात राजा को बताते हैं उस पर राजा जी उन्हें रूम के बाहर से स्वीटी पर नजर रखने के लिए कहते हैं थोड़ी देर गुजर जाने के बाद स्वीटी रूम के खिर्की से भाग जाती है चलो अब तो मैं महल के बाहर आ गई अब कोई रोकेगा मुझे अब मैं जो चाहूं वो कर सकती हूं स्वीटी गुमते गुमते बहुत दूर तक आ गई थी अरे यार ये चंगल कितना बोरिंग है मुझे तो अब प्यास लगी है अब मुझे पानी कहां पर मिलेगा थोड़ी देर और खोच करने के बाद उसे एक तालाब दिखाई देता है वो उस तालाब के किनारे के पास आ जाती है और पानी पेने लगती है अरे थू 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 कितना गंधा पानी है इस पानी को पीने से अच्छा है मैं प्यासी रहूं स्वीटी वहाँ से निकल पड़ती है चलो अब मुझे महल वापस जाना चाहिए उड़ते उड़ते मैं बहुत दूर तक आ गई हूँ वो वापस महल की और निकल पड़ती है जब वो वापस आ रही थी तब उसे अचानक से चक्कर आने लगे और देखते ही देखते वो नीचे जमीन की तरफ गिरने लगी जमीन पर गिरते ही वो बेयोश हो गई तभी वहाँ से दो शिकारी वलचर शिकार की तलाश में गूब र रही थी वो उपर से स्वीटी और गित्धो को देख लेती है और उनके पास वाले पेड़ के पास चुक्के से आकर बेट जाती है अरे ये तो राजा की बेटी है लेकिन ये अकेले बाहर क्या कर रही थी अरे वा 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 आज तो हमारी निकल पड़ी आज हम एक चील को अरे ओ पगले तेरी खोपडी सटक गई है क्या तुझे दिखाई नहीं दे रहा ये राजा की बेटी स्वीटी है अगर हमें इसे खाते हुए किसी ने देख लिया तो राजा हमें कच्चा चबा जाएगा इससे अच्छा हम इसे किड्नेप करते हैं और राजा को इसके बदले ठेर सारा सोना मांग लेते हैं ये सही रहेगा चल इसे उठा लेते हैं शिकारी उसे उठा कर ले जाने ही वाले थे के तभी मीनु मौसी वहाँ पर आ जाती है क्यू रे बदमाश गिद्धो तुम दोनों में क्या किचड़ी पक रही है मैंने तुम्हारी सारी प्लैरिंग अगर ये बात राजा को पता चल गई तो तुम्हारी खेर नहीं अरे ओ बुडिया तु जिन्दा रहेगी तभी तो राजा को ये बात पता चलेगी ना शिकारी मीनु मौसी पर हमला करने ही वाला था तभी मीनु मौसी ने उन दोनों के आखों में लाल मिर्च का पाउडर अरे बुडिया ये तो ने क्या कर दिया अरे बापरे मेरी आखे तो जल रही है अरे बटले चल भाग यहां से गित वहां से भाग जाते हैं बड़े आये मुझसे पंगा लेने वाले भूलो मत मीनो नाम है मेरा देखा स्वीटी की बच्ची मैंने तुससे कहा था ना तुझ मुझे एक ना एक दिन हमारी जरूरत चरूर पड़ेगी मुझे तो तेरी मदद नहीं करने चाहिए लेकिन मैं हमारे राजाजी के लिए ये कर रही हूँ लबता है ये बेहोश हो गई है अब मैं अकेली तो इसे उठाकर नहीं ले जा सकती मुझे किसी से मदद मांगने तभी मेनू मोसी को कालू कवा वहां से जाता हुआ दिखाई देता है वो कालू को आवाज लगाती है कालू वहां पर आ जाता है मेनू मोसी सारी बात उसे बताती है कालू समय ना गवाते हुए जाकर पंची एम्बुलेंस लेकर आता है इधर बहुत देर तक स्वीटी कमरे से बाहर नहीं आई इसलिए उल्लू की पत्नी अंदर जाकर देखती है उसे स्वीटी कहीं पर नजर नहीं आती रूम की खिड़की खुली देखकर वो समझ जाती है कि वो भाग गई है सिपाही ये बात राजाजी को बताते है राजाजी डर जाते है और सिपाहियों को लेकर स डॉक्टर तोता स्वीटी की चार्च करते है और उसे सलाइन लगाते है चिंता की कोई बात नहीं है मिनुमोसी डी हाइडरेशन की वज़ा से ये बेहोश हो गई है मैंने सलाइन लगा दिया है थोड़ी ही देर में ये होश में आ जाएगी सिपाही और राजा जी के बहुत डूनने के बाद भी उन्हें स्वीटी कहीं नहीं मिलती वो वापस महला जाते है क्या हुआ मेरी बेटी कहाँ पर है हमने उसे बहुत डूनडा लेकिन वो हमें कहीं नहीं मिली वो मुझे नहीं पता, आप कहीं से भी जाकर मेरे बेटे को लेकर आईए के तबी वहाँ पर कालु कवा आ जाता है, कालु राजा और माया को सारी बात बताता है वो तीनों डॉक्टर तोते के पास आ जाते है, स्वीटी भी होश में आ गई थी वो अपनी ममी पापा को सारी बात बताती है, जब स्वीटी को पता चलता है कि मेनु मौसी ने उसकी जान बचाई तब वो शर्मिंदा हो जाती है मुझे माफ कर दीजे मिनु मौसी, मैं आपकी और चंगल की सारे पंचियों की मेरे बताओं के लिए माफी मांगती हूँ मिनु मौसी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपकी वज़से हमें हमारी बेटी वापस मिल गई